गाइस, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर 24 करेंगे, जो कि class 6 की है और सब्जेक्ट है इंग्लिश। ये वर्कशीट 29 सितंबर 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की worksheet. Think of some special days in an year when you people fly kite, also colour the kite given. देखो क्या कहा गया है बेटा आपको यहाँ पे कि ईयर में कुछ डे ऐसे स्पेशल होते हैं जब हम क्या करते हैं, काइट को फ्लाई करते हैं। कुछ ऐसे डेज होते हैं ना बेटा जब हम, हमें क्या करना है, पतंग उड़ाना बहुत अच्छा लगता है। उन स्पेशल डेज में हम स्पेशली पतंग ही उड़ाते हैं। तो उन डेज के बारे में आपको बताना है। And second, also colour the kite. यहाँ पे काइट दिया गया है, इस काइट को आपको कलर करना है। तो इस काइट को आप बच्चे अच्छे से कलर करिएगा, एकदम कलरफुल काइट बनाइएगा। पहले आप उन डेज के बारे में बताइए कि कौन से ऐसे डेज हैं बेटा। देखो दो डेज ऐसे स्पेशली जब हम, अ, पतंग उड़ाते हैं,
इंडिपेंडेंस डे, मकर संक्रांति और बसंत पंचमी, इन तीन डेज में हम पतंग उड़ाते हैं।
Complete the following sentence with the help of the words given in the box. हमें ये जो सेंटेंस है फिलिंग द ब्लैंक्स को कंप्लीट करना है इस बॉक्स से हेल्प लेके। तो आइए करते हैं बेटा। नेक्स्ट देखिए फर्स्ट क्या है, a dash kite look bright in the sky as a dip and dive. तो क्या आएगा बेटा, न्यू। यहाँ पे क्या आ जाएगा, new. A new kite looks bright in the sky as dip and dives. हम पिछली वर्कशीट में इन सबको अच्छे से समझ चुके हैं कि एक नया काइट जब आसमान में स्काई में चमक उड़ता है, डिप एंड डाइव करता है तो बहुत ब्राइट लगता है, है ना, ये समझ चुके हैं बेटा। नेक्स्ट देखिए, it pulp it pulls in steering and fly like a ship. कैसे करता है बेटा, शिप के जैसे क्या करता है, जैसे शिप वेव्स पर, अ, मूव करती है ना, उसी तरह से स्टीयरिंग एंड फ्लाई करता है, अ, काइट फ्लाई में। तो सेकंड में क्या आ जाएगा बेटा, शिप। थर्ड देखिए, the winds help it rise and reach the maximum height. तो जो विंड्स है वो क्या करती है बेटा, इसकी हेल्प करती है, फ्लाई जो काइट है उसकी हेल्प करती है उसको मैक्सिमम हाइट तक पहुंचाने के लिए। तो थर्ड में क्या आ जाएगा बेटा, हाइट। ठीक है, नेक्स्ट देखो यहाँ पे नंबर लिख देते हैं, नंबर ये है 1 आपका, उसके बाद नंबर 2 लेते हैं हम, नंबर 2 हो गया ये आपका, सॉरी ये 3 हो गया, ये नंबर 3 हो गया और ये नंबर 2 हो गया। ठीक है, अब फोर्थ में देखते हैं क्या आता है, the kite rest at the top of the sky when, क्या होगा जब, जब वो टॉप हाइट पर, हाइट पर चला जाता है स्काई, तब कब जाता है, रेस्ट कब करता है, जब क्या होती है, जो विंड है वो क्या हो जाती है, फॉल हो जाती है, थोड़ी हवा जो है वो स्लो हो जाती है, तब क्या करता है जो विंड स्काई है, सॉरी जो काइट है वो क्या करता है, टॉप पे रेस्ट करता है। तो फोर्थ में क्या आ जाएगा बेटा, विंड। फोर्थ में क्या आ जाएगा, विंड। ठीक है, अब नेक्स्ट देखते हैं क्या है। You wind dash of the kite when it slacks. क्या कहा जा रहा है कि स्टीयरिंग उसकी लेनी है जब क्या है वो क्या करे, स्लो हो जाता है थोड़ा, तो हम फिफ्थ पर क्या करेंगे, स्टीयरिंग यहाँ लिखेंगे। ठीक है, स्टीयरिंग आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए, व्हेन अ न्यू विंड, जब एक नई हवा चलती है तो क्या हो जाएगा, ब्लो। जब एक नई हवा चलती है, blows, you unwind it again, तुमने जो लपेट लिया था उसे तुम क्या करेंगे, अनवाइंड कर देंगे उसे वापस से। नेक्स्ट देखिए क्या आएगा, the new wind fills the wings of the kite with dash and goes up again. तो क्या आ जाएगा यहाँ पे, एयर। नेक्स्ट में क्या आ जाएगा, एयर। ठीक है स्टूडेंट, देखो पूरी जो ये हम चैप्टर है इसमें पूरे चैप्टर को एक्सप्लेन किया गया है जिसे हम पहले ही बहुत अच्छे से समझ चुके हैं। ठीक है, अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए question number three, question number two बेटा, देखिए क्या करना है, match the words in the poem in column A and their meaning in column B. A column में कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, उनके मीनिंग्स कहाँ दिए गए हैं, बी में, तो हमें मैच करना है। तो सबसे फर्स्ट देखिए क्रेस्ट, क्रेस्ट का मीनिंग क्या है, हाईएस्ट पॉइंट। हमने देखा था ना इस तरह से वेव कर, इस तरह से जो काइट है वो वेव करेगा, तो ये जो पॉइंट था इसे हमने क्या कहा था, हाईएस्ट पॉइंट, और ये क्या है, क्रेस्ट। नेक्स्ट है रेगडर। रेगडर मतलब कि जो बुरा, तो उसने कहा था अग्रियर, हमने इसका मीनिंग क्या हो जाएगा, अग्रियर। नेक्स्ट देखिए फ्लैप, फ्लैप का क्या हो जाएगा बेटा, फ्लैटर्ड। फ्लैप का क्या हो जाएगा, फ्लैटर्ड। स्लेक, स्लेक मतलब कि लूज। तो ये इनके वर्ड मीनिंग हो जाएंगे बेटा। तो इस तरह से इनकी मैचिंग होगी, आप इसे अच्छे से कर लीजिएगा। अब हम करते हैं question number three. Question number three, pick and write the rhyming word in the help of the poem. हमें क्या करना है बेटा, राइमिंग वर्ड जिनकी साउंड क्या होगी, सेम होगी, ऐसे वर्ड्स लिखने हैं जो आपकी बुक में दिए गए हैं। देखिए फर्स्ट है न्यू, तो न्यू का क्या हो जाएगा बेटा, ब्लू। हम देखो साउंड सेम है ना बेटा, तो हम वही वर्ड लिखेंगे जिनकी साउंड सेम है, उन्हें हम राइमिंग वर्ड कहते हैं। उसके बाद आता है ब्लो, ब्लो का क्या हो जाएगा बेटा, ब्लो का क्या हो जाएगा बेटा, गोज। ब्लो का क्या हो जाएगा, तो देखते हैं बेटा, न्यू का क्या हो जाएगा बेटा, अभी बताया ब्लू। ठीक है, नेक्स्ट है ब्लो, ब्लो का क्या हो जाएगा, गोज। ठीक है, नेक्स्ट देखिए टेल, टेल का क्या होगा, सेल। ये सब वर्ड्स जो हैं बेटा आपकी बुक में आए हैं, आपके चैप्टर में आए हैं, तभी वहीं से लेने हैं आपको, राइट the rhyme जो आपकी पोएम है उसी से ही लेना है आपको। ठीक है, नेक्स्ट है सी, सी से क्या हो जाएगा, ट्री। तो देखिए बेटा राइमिंग वर्ड किन्हें कहेंगे, जिनकी साउंड सेम होती है, जैसे कि new, blue, blow, glow, goes, tail, sail, sea, tree. तो read the scenario from the poem and answer the question that follow, complete sentence taking the hint provided you. यहाँ पे हमें हिंट दिए गए हैं और हमें क्या करना है, क्वेश्चन को सॉल्व करना है।
तो आइए करते हैं। फर्स्ट हम स्नाजो को रीड करते हैं। बेटा हम इसे बहुत अच्छे से समझ चुके हैं। अगर आप अभी तक इसे नहीं समझे तो एक बार पिछली से पिछली वर्कशीट देखिए, उसमें बहुत अच्छे से इसको समझाया गया है। How bright on the blue is a kite when it's a new with a dive and a dip it snap its tail. देखो क्या कहा गया है, जब नया जो न्यू काइट होता है जब वो स्काई में जाता है, ब्लू स्काई में जाता है तो वो बहुत ब्राइट लगता है, डिप एंड डाइव्स लेता है, it's a snap और its tail then soar a like a ship with only a sail. जैसे कि एक शिप क्या करता है, जो शिप जो होता है ओशन में या सी में मूव करता है, वैसे ही काइट क्या करता है, स्काई में मूव कर रहा है। As over tides on of winds it its ride. जैसे कि जो शिप है वो क्या करता है, टाइड्स में मूव करता है, वैसे ही जो काइट है वो विंड्स के साथ में राइड कर रहा है। Climb to the crest of a gust in pull then seem to the rest. जब वो ऊपर एकदम क्रिस्ट पे पहुंच जाता है, एकदम ऊंचाई पर पहुंच जाता है, क्रिस्ट पे पहुंच जाता है, उसके बाद में क्या करता है, ऐसा लगता है कि अब कुछ टाइम के लिए वो रेस्ट करेगा। सीम टू अ रेस्ट, वो कैसा फील होता है जैसे कि अब वो बहुत ऊंचाई तक पहुंच गया, वो क्या करेगा, वहाँ पे रेस्ट करेगा। तो अब करते हैं इसके question answer. Where is the kite, तो हम लिखेंगे यहाँ से बेटा आंसर होगा the kite, यहाँ से लिखेंगे the kite is, एक सेकेंड बेटा, the kite is in the sky. क्या आ जाएगा, काइट कहाँ पे है, the kite is in sky. ठीक है, अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर टू। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा बेटा the kite is in the sky. First question का आंसर हो जाएगा the kite is in the sky. अब हम करते हैं question number two. Question number two देखिए बेटा, what does the word soar mean. Soar का मीनिंग क्या है बेटा, राइज मीनिंग है, तो हम लिखेंगे the word soar means rise, के आगे यहाँ पे लिख देंगे राइज। तो ये हो जाएगा आपका सेकंड का answer, the word soar means rise. अब हम करते हैं question number three, what does the kite soar high. तो हम लिखेंगे बेटा the kite soar high power due to, due to the power of the wind. क्या हो जाएगा, the kite soar high due to the power of wind. Question number four D देखिए, what happen when the wind fall. तो हम लिखेंगे when the wind fall the kite seem to rest. जब विंड फॉल करती है तो काइट कैसा लगता है, रेस्ट फील करता है। तो एक बार हम इन चारों क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं, आइए करते हैं आंसर। तो देखिए बेटा फर्स्ट आंसर क्या हो जाएगा, the kite is in the sky. Second answer देखिए, आंसर नंबर टू बी का बेटा, the word soar means rise. Soar का मीनिंग क्या है बेटा, राइज। आंसर नंबर थ्री देखते हैं बेटा, the kite soar high due to the power of the wind. क्या हो जाएगा, the kite soar high due to the power of the wind. Question number four का आंसर देखिए बेटा, When the wind falls, when the wind fall the kite seem to rest. Kite कैसा लगता है? रेस्ट पर लगता है। When the wind fall the kite seem to rest. अब हम करते हैं question number five. Question number five देखिए बेटा, state a pair of rhyming word in the given scenario. आपको क्या करना है, राइमिंग वर्ड्स को ढूंढना है यहाँ पे। तो देखिए फर्स्ट हो जाएगा ब्लू एंड न्यू। तो आप क्या लिखेंगे, फर्स्ट लिखेंगे, एक सेकेंड, फर्स्ट लिखेंगे ब्लू, उसके बाद यहाँ लिख देंगे न्यू, तो ये हो जाएगा फर्स्ट। सेकंड हो जाएगा डिप एंड शिप। सेकंड क्या हो जाएगा, डिप एंड शिप। देखिए ना, जो राइमिंग वर्ड होते हैं बेटा उनकी साउंड सेम होती है। टेल एंड सेल क्या हो जाएगा, टेल एंड यहाँ पे हो जाएगा सेल। देखिए ये भी साउंड इनकी सेम हो रही है। उसके बाद हो जाएगा टाइड एंड राइड्स। देखो कितने सारे राइमिंग वर्ड्स हैं, यहाँ पे हो जाएगा टाइड्स का हो जाएगा राइड्स। देखो ये सब क्या हो रहे हैं, एकदम साउंड इनकी सेम हो रही है। इसी तरह से क्रिस्ट एंड रिस्ट क्या हो जाएगा, क्रिस्ट एंड रेस्ट। देखिए हम यहाँ पे देखते हैं क्रिस्ट का क्या हो जाएगा, रेस्ट। तो देखिए ये फाइव वर्ड्स हमें मिले, one two three four five. तो ये है राइमिंग वर्ड्स, ये सब आप यहाँ पर लिख सकते हैं। Blue, new, dip, ship, tail, sail, tide, rides, christ and rest, ये हो जाएंगे हमारे राइमिंग वर्ड्स। तो इस तरह से आप स्नाजों से ढूंढकर यहाँ पर लिख सकते हैं। तो बेटा आज की जो वर्कशीट है वो कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपनी टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.